नमस्कार, बात पते की मैं आपका स्वागत है, मैं विद्देश शंकरतिवारी हूँ और मुद्दा है कि ये नेता बोलने से बाच क्यों नहीं आते, देश में जब भी कोई आतंकवादी घटना होती है, नफसली घटना होती है, तो उसकी निंदा की जाती है, करवाई की प्धमती बनती है कि हाँ एक्सल लिया जाना चाहिए, सक्त एक्सल लिया जाना चाहिए, दो-चार दिन शांती रहती है, लेकिन उसी बीच में नेताओं को बिने बोले रहा नहीं जाता है, अब अपने एक नहीं नेताओ भर है कमल हसन साप, तमिल नाड़ु से, उन्होंने अपने नई पार्टी बनाये है, सुभाविक है कि अब चुनाव आ रहा है तो चुनाव लड़ेंगे, उन्होंने एक नई मांग उठाई है, फुलवामा हमले के बाद जहाँ पे चारू तरफ उसकी निंदा हो रही थी घटना की एक्षन की मांग हो रही थी भारत सरकार नेशनल, उनके खिलाफ मामला दर्जुआहर द्वार और दहरादुन से खबर आ रही थे चिपट चिपट ऐसी खबर बाते हुई है जिस पर की पूलीस एक्षन में हैं, जहां पे धे खबर मिल रही है, वहां पर एक्षन लिया जा रहा है, क्या है ये पूरा मसला क्यों कमल कमल हासन साहब को अचानक जन्मत संग्रह की याद आई इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी बिश्णु सर्मा जी वो बताएंगे डिटेल की कमल हासन ने क्यों कैसे किन परिस्टर बिसल एक पॉइंट नहीं बोला उनोंने जन्मत संग्रह की खाली बात नहीं दूसरी आजात कश्मीर बोला उससे को जिसे पीयो को कहते हैं हम लोग पाकिस्तान उकूपाइट कश्मीर तो यह जो लेंग्विज है वो किसी इंडियन की नहीं लगती या तो आप अलगाओ वादी हैं या आप इंडिया विरोधी हैं तब आजात कश्मीर उसको बोलते है इसको लेकर तमाम बवाल पहले भी होते रहें मैं रेफरेंडम का थोड़ा से इतियास छोटा सा बता देता हूं कि कैसे जब देश आजाद हो रहा था तो तीन-चार स्टेट थे जो तैनी कर पाई 15 अगस तक कि वो इन्हें इंडिया में मिलना है पाकिस्तान में मिलना है इ उन्हें लगा कि इंडिया में मिल सकते हैं राजात हरी सिंग तो हुआ यह कि कबालियों की पूरी फौज पाकिस्तान ने रवाना कर दी कि वो कश्मीर पर अटेक करें और वाकाइदा उन्होंने वन थर्ड कश्मीर कपजा लिया और जब तक उनका यह फैसला आता हरी सिंग का तब तक वन थर्ड कश्मीर पाकिस्तान के कपजे में था उन्होंने जब साइन कर दिये हैं कि हम इंडिया के साथ मिल रहे हैं तब जाके इंडियन फौज वहां गई और उन्होंने वो जितना भी कश्मीर था वो कोशिश की वापस करने की वापस कपजा करने की अला कि व पाकिस्तान की सेना वहां से बाहर जाए जो भी एरिया उन्होंने कब जा है इंडिया की मेजोर्टी सेना बाहर जा है यहां एक क्लियर के पाकिस्तान की पूरी सेना बाहर जा है इंडिया की मेजोर्टी सेना बाहर जा है थोड़ी सी के लिए बची रहे उसके बाद हम तेय करे है वो तब होना है जब पाकिस्तान की सेना बाहर जाएगी और फिर इंडिया की सेना बाहर जाएगी पाकिस्तान ने कभी सेना बाहर ने की और वो रेफरेंडरम का मामला गड़े में पड़ गया उसके बाद कभी न हुआ 65 का युद्धुआ 71 का युद्धुआ फिर कश्मीर म इतना सारा नरसंगार हुआ कि कश्मीरी पंडित छोड़ के आगे तो रेफरेंडम की बात तो कहीं से आती नहीं है पाकिस्तान अगर शर्ते मालनी होती तब ही मालनी होती तब ही रेफरेंडम हो जाता लिए ऐसा नहीं हुआ और मैं आपको बता दूँ कि उस वक्त की जो सबसे बड़े नेता थे मुसल्मानों के माँ ये नहीं है कि सारे अगर मुसलिम से पाकिस्तान मी जाना चाहते है शेक अब्दुल्ला ने नहरू जी के साथ उस वक्त टाई अप किया गया उन्हें उस वक्त प्राइम मिनिस्टर जैसी उपादी दी गई उन्हें बनाया गया ये लग बाते बाद में शेक अब्दुल्ला ने अमेरिका से हाथ मिलाने की खबर आ रही थी कि वो एक स्वतंत्र देश बनाना चाहते हैं अमेरिका से मिलके कश्मीर को तब उन्हें जेर में डाल दिया था नहरूजी ने लेकिन ये मामला वहाँ दब गया अब गलती बस वही हो गई कि 370 जो डॉक्टर मेट करने मना किया था ड्राफ्ट करने से नहरूजी ने अपने क्लोज लेफिनेंट जो थे गुपास्वामी आएंगर उनको कहा कि आप ड्राफ्ट करिये 370 और नहोंने ड्राफ्ट की और वहाँ इंडियन कोई एक तरह से ना खरीद सकता है कोई भी जमीन जाके तो अलग एक उसको एक टेरेटरी बना दिया गया जो बिल्कुल थोड़ी जम्मू कस्मिर को तीन भाग में बाट देते हैं जम्मू लदाख और घाटी तो घाटी में तो पंडित बचे नहीं है तो बहुत कम बचे हैं तो फ्रेंडम किसके लिए जो वहां पर लोग रह रहा हैं उसमें भी पाएंगे कि दो तरह के लोग है एक कहेंगे कि आजाद हो यह इतने इतने काम मुसल्मान जब एक ललता देती का साशन था जिद्दा का साशन था सुगंदा का साशन था कहां थे मुसल्मान वहां पे एक बंदा आया उसका नाम शिकंदर बुथ शिकन उसने सारे हिंदूओं को मार बगाया सारी चीज़ें की अलंगे आजाद देश म में उपर चपता है कि बहुत अमीर आदमी ते हैं दिसक्श का नहीं होती है वो डिसक्स होना चाहिए आप मिशाल भारत दौद जाते हैं आप दुनिया के सबसे पुराना सोरे मंदर है वहां पे सैटान कड़ा करते हैं और अपनी फिल्म हैदर का गाना शूट करते हैं आप कि कोई बेवकूफ कलाकार आके नेता बनने के लिए अपने एक बोड़ बैंक को खुश करने के लिए कश्मीर के रेफरेंडम की पात करता है तो क्या मतलब इसका वो इंटरनेशनल कम्यूनिटी में चुनाव लड़ने जा रहा है कि इंडिया में लड़ने जा रहा है और उसको उसके लिखा रहे था है शर्ते लागू और शर्ते लागू ध्यान नहीं रखते हैं कुछ भी बोलते हैं और वैसे जब सेना या परामिलेटरी फोर्सेज के जवान मारे जाते हैं तो उनको नहीं दिखती है उनको को दूसरा ही सुर्याद आने लगता है तो है यह एक नाड में इस चीज को लाइक करने वाला एक बर्ग है उन्हें दिख रहा होगा कि साथ हमारा वोट वैंक है इस वजह से बोला होगा अब उनके बोलने के बाद आप पाएंगे कुछ और नेता ऐसे बोलते हुए नजर आएंगे नहीं कमी नहीं है तो नेताओं का काम है वह तो राजनीत करेंगे सियासत करेंगे लेकिन कम से कम जब ऐसे मामलात हो अईसे घटनाए हुई हो और पूरा देश जो है आप रोस में हो दूखी हो सद्मे में हो तब ऐसी बात करना उस गलेक नीचे नहीं उतरती है लेकिन क्या किया सकता है तो आप ऐसी खबरों के लिए खबरों का खबरों से लाइक किजिए शेर किजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट जरूर दे थैंक यू